बीए फ़र्स्ट ईयर के सेकंड पेपर में आज हम जयशंकर प्रसाद द्वारा रचित मधुआ कहानी की समीक्षा करेंगे। जयशंकर प्रसाद हिंदी साहित्य में एक ऐसे कथाकार हैं जो प्रेमचंद जी के पश्चात सर्वाधिक महत्वपूर्ण हुए हैं। प्रसाद की जो प्रतिभा है वह सामान्यतः नाटक के क्षेत्र में अधिक प्रसिद्धि प्राप्त की थी, किंतु कविता, नाटक, उपन्यास, निबंध, कहानी इन सभी क्षेत्रों में देखें तो प्रसाद हिंदी गद्य की किसी भी क्षेत्र में कहीं भी वे ऐसा महसूस नहीं होता कि वे किसी अन्य कथाकार से कोई कम हैं। प्रसाद की जो कहानियाँ हैं सामान्यतः वे वे व्यक्ति पर आधारित ज़्यादा हैं, जिसको हम चरित्र प्रधान कहानियाँ भी कह सकते हैं। उनकी कहानियों में पात्रों का जो संसार होता है वह बहुत ही व्यापक होता है। चरित्र प्रधान कहानियाँ होने के बावजूद भी प्रसाद की कहानियों में कथ्य और शिल्प का अपूर्व समन्वय दिखाई देता है। उनकी कहानियों का जो स्थापत्य है, यानी जो कला शिल्प है, वह बहुत ही सुदृढ़ रूप से दिखाई देता है। सामान्यतः वे तत्सम शब्दावली का प्रयोग अधिक करते हैं। इस कारण से प्रसाद की की कहानियों को कई पाठक उसको क्लिष्ट कहानियों के संबोधन में भी से भी कहते हैं, किंतु गहराई से देखें तो संस्कृत भाषा ऐसी नहीं है कि सामान्य पाठक के समझ में ना आए। प्रसाद के जो प्रमुख कहानी संग्रह है, प्रतिध्वनि, छाया, आकाशदीप, आंधी, इंद्रजाल, ये सभी इनके प्रमुख जो कहानी संग्रह हैं, इनमें सभी कहानियों में प्रसाद जी ने सामान्यतः कहानी के कथानक का विकास इस ढंग से किया है कि पूरी कहानी पाठक आसानी से पढ़ने के लिए विवश हो जाता है। पाठ्य पुस्तक में संकलित जो उनकी मधुआ कहानी है, उस मधुआ कहानी का जो कथानक है वह एक ऐसे पात्र के चरित्र पर आधारित है जिसे सामान्यतः शराब पीने की लत पड़ी हुई रहती है। एक अभावग्रस्त व्यक्ति है वह, जिसकी मनोभावनाओं का चित्रण प्रसाद जी ने सामान्यतः की अपने इस कहानी में किया है। प्रसाद जी एक ऐसे कथाकार हैं जो कहानी के रचाव पर अधिक ध्यान देते हैं। वे अपनी कहानियों में प्रेम, राष्ट्रभक्ति, त्याग, रहस्य भावना इन सब उदात्त भावों को व्यक्त करते हैं। यानी सामान्यतः प्रसाद जी की जो कहानियाँ हैं उसमें प्रेम, कर्तव्य, आदर्श, राष्ट्रभक्ति इन सब का चित्रण है। वे यथार्थवाद से काफ़ी दूर हैं। और सबसे बड़ी है कि शिल्प विधान जो उनका है वो बहुत ही सशक्त है। जहाँ प्रेमचंद जी की कहानियों में बहुत सामान्य हम शिल्प विधान देखते हैं, वहाँ प्रसाद की कहानियों में इस, इस तरह का शिल्प विधान है कि कई आलोचकों ने उसको प्रसाद स्कूल तक की का शिल्प कह दिया है। अब हम उस मधुआ कहानी के के अंतर्गत देखें कि वह जो मधुआ पात्र है उसके पास कुछ भी काम धाम नहीं है। वह जमींदार के पास जाता है और उसे झूठे किस्से सुनाकर उसका मनोरंजन करता है और बदले में जमींदार उसे शराब के लिए पैसे दे देता है। किंतु मूल रूप से वह एक ऐसा सामान्य व्यक्ति है जो इस बात को जानता है कि वह जमींदार के समक्ष झूठ बोल रहा है। जमींदार केवल उसको मनोरंजन के निमित्त व्यक्ति मानता है और मानव के शोषण का वह एक अलग स्तर वहाँ पर दिखाई देता है। शराबी भी एक अंदर से एक सीधा आदमी होता है और उसका भी हृदय परिवर्तन हो सकता है। मनुष्यता की रक्षा उसकी व्यक्तिगत आवश्यकताओं से कई बार बड़ी हो सकती है और प्रसाद जी ने मधुआ के माध्यम से इसी तथ्य को रेखांकित किया है कि एक शराबी की जो मानवीयता है और एक जमींदार की जो असंवेदनशीलता है, वह इस कहानी का एक प्रमुख तथ्य के रूप में हमारे सामने उपस्थित होता है। प्रसाद जी की मधुआ कहानी एक सामाजिक परिवेश से जुड़ी हुई कहानी मानी जा सकती है, जिसका कथानक ठाकुर से शराबी की कहानियों को सुनाने के बदले इनाम में वह एक प्रकार से शराबी प्राप्त करता है। वहीं पर शराबी को एक असहाय बालक मिल जाता है और उसकी व्यथा सुनकर शराबी उसे अपने कोठरी पर लाता है और उस दिन शराब न पीकर उसे अपने पैसे मधुआ के लिए पूरी मिठाई आदि खरीदने के लिए दे देता है। एक प्रकार से शराबी का जो हृदय परिवर्तन है वह इस कहानी का एक महत्वपूर्ण कथानक का महत्वपूर्ण भाग है और इसी दृष्टिकोण को ध्यान में रखते हुए इस कहानी के आधार पर एक प्रश्न भी हिंदी साहित्य में बना है कि इस कहानी में कि मधुआ कहानी में प्रसाद का जो हृदयवादी परिवर्तन का जो स्वर है वह प्रमुख रूप से उभर कर हमारे सामने आया है। अब जहाँ तक इस कहानी को जब हम इसका इसके महत्वपूर्ण अंशों की जब हम वाचन करेंगे तो उससे पहले उसके पात्रों और चरित्रों के बारे में आप समझ लें। इस कहानी में दो मुख्य पात्र हैं, एक तो बालक मधुआ है और दूसरा शराबी है। और इसके अलावा कुछ अन्य गौण पात्र भी हैं, ठाकुर सरदार सिंह, लल्लू जमादार, रामजी आदि। और इस कहानी की एक सर्वाधिक महत्वपूर्ण बात है जो प्रसाद की कहानियों में बहुत कम हमें देखने को मिलेगी आ, उनके, वो है कि कोई स्त्री पात्र का ना होना। क्योंकि प्रसाद जी ने यह व्यक्ति या पात्र प्रधान कहानी का निर्माण किया और इसमें जो एक शराबी का जो चरित्र चित्रण है उस पर बल देना ही उनका मुख्य उद्देश्य रहा। शराबी बनने से से वह निकम्मा हो जाता है, ठाकुर आदि को झूठे किसे सुनाता है, शराब पीता है और बालक मधुआ ठाकुर के बेटे की नौकरी करता है, परंतु उसे दिन भर भूखा रहना पड़ता है। इन दोनों पात्रों के चरित्र चित्रण में प्रसाद जी ने पूरी संवेदनशीलता बरती है।
पात्र और चरित्र के दृष्टिकोण से देखें तो यह कहानी प्रसाद जी की एक श्रेष्ठ कहानी है, जिसमें मानवीय संवेदना और श्रम का जो महत्व है उसको अप्रत्यक्ष रूप से रेखांकित किया गया है। एक श्रम करने वाले व्यक्ति किस तरह से उसको भूखा रहना पड़ता है, विशेषकर फिर शराबी के हृदय में जो हृदय परिवर्तन होता है वह इस कहानी का एक आकर्षक बिंदु है। अब हम यदि इसके संवाद देखें तो कहानी के जो संवाद हैं इस कहानी में वो बहुत ही उत्कृष्ट हैं, जो कथानक के को आगे बढ़ाने वाले, चरित्र पर प्रकाश डालने वाले और कहानी के उद्देश्य को प्रकट करने वाले हैं। इस कहानी के जो संवाद हैं वह सामान्यतः संक्षिप्त हैं और तर्कयुक्त भी हैं। और इस कहानी के संवादों की एक सबसे महत्वपूर्ण बात है उसकी रोचकता में और उसकी जिज्ञासा में, जो पूरी तरीके से इस कहानी में हमारे सामने प्रकट होते हैं। अब यदि इस कहानी के संवादों की एक अन्य महत्वपूर्ण विशेषता देखें, वह है कि संवेदना। कहानी के जो भी पात्र आपसी जो बातचीत होती है उसकी महत्वपूर्ण बात यह है कि वह कहानी की संवेदना को प्रकट कर रहे हैं या नहीं। यह कहानी पात्रों के जो आपसी बातचीत है उसमें इस कहानी की संवेदना पूरी तरीके से हमारे सामने प्रकट हो जाती है। आप उदाहरण के रूप में यदि आप देख, जब हम वाचन करें तो आप इस कहानी के पृष्ठ संख्या उनतालीस पर जो एक संबोधन है प्रसाद जी का, अब क्यों रोता है रे छोकरे, मैंने दिन भर से कुछ खाया नहीं, कुछ खाया नहीं, इतने बड़े अमीर के यहाँ रहता है और दिन भर तुझे खाने को नहीं मिला। ये बातचीत जो उसकी शराबी और मधुआ की जो बातचीत है वह इस कहानी की नाटकीयता, गतिशीलता को हमारे सामने पूरी तरीके से प्रकट करती है, चारित्रिक विकास को भी प्रकट करती है। कहानी में के तत्वों के जो चौथा बिंदु है वह है देश काल और वातावरण होता है। देश काल और जो वातावरण है उसका तात्पर्य यह है कि जिस कहानी का सर्जन जिस वातावरण या जिस युग के संदर्भ को ध्यान में रखकर किया गया, क्या उसके साथ प्रसाद जी ने न्याय किया है? यदि हम देखें तो पूरी तरीके से इस इस कहानी के देश काल है वह प्रशंसा करने योग्य हैं। लखनऊ की एक गंदी नाली में जो एक कोठरी में जो शराबी रहता है और जमींदार के झूठे किसे सुनाकर जब वह कहानी आगे बढ़ती है और तत्पश्चात जो एक बेशुद्ध पीड़ित और एक प्रकार से कह सकते हैं कि शोष, जिसका शोषण हो रहा है वह बालक मधुआ के रूप में शराबी को मिलता है और दोनों पात्रों के जो बातचीत है वह इस कहानी को पूरी तरीके से हमारे सामने जीवंत कर देती है वातावरण को। इस कहानी का जो शैली के दृष्टिकोण से देखें तो कहानी के तत्वों में भाषा और शैली का महत्वपूर्ण स्थान है। पूर्व में मैं आपको संबोधन कर चुका हूँ कि प्रसाद जी की जो कहानियों की जो भाषा है वह संस्कृत निष्ठ तत्सम शब्दावली से अधिक युक्त होती है। चाहे वो कोई भी कहानी उठा लें उनकी, आप पढ़ें या कोई उपन्यास, कोई कविता लें, तो सभी में तत्सम शब्दावली का प्रयोग वे अधिक करते हैं, देशज का कम करते हैं, यानी तद्भव और सामान्य जो शब्दावली है वह कम मिलती है। किंतु बीच बीच में ऐसा नहीं है कि, कि संपूर्ण कहानी तत्सम युक्त होती है। बीच बीच में वो इस तरीके से भावात्मक और मनोविश्लेष विश्लेषणात्मक जब उसका कहानी में वर्णन करते हैं तो वो बहुत सहज और सामान्य भाषा का प्रयोग करने लग जाते हैं। कहानी में भाषा और शैली के दृष्टिकोण से देखें तो इस कहानी में स्वगत कथन के रूप में भी कुछ आए हैं। स्वगत मतलब पात्रों के द्वारा, स्वयं के द्वारा अधिक बोलना और भावात्मक और मनोविश्लेषणात्मक शैली का प्रयोग अधिक है। इसमें वर्णन प्रधान यह कहानी कम है। अब इस कहानी के यदि हम उद्देश्य की हम चर्चा करें तो मधुआ कहानी प्रसाद जी की एक मैंने शुरू में कह दिया चरित्र प्रधान कहानी है, जिसमें शराबी के चरित्र को उजागर करना उनका मुख्य उद्देश्य रहा। इसमें जो एक बुरी आदतों से घिरे हुए समाज द्वारा उपेक्षित और जिसके पास कोई आजीविका का साधन नहीं, ऐसे शराबी का चित्रण करने का और उसके बाद उसके हृदय परिवर्तन की जो बात है वह इस कहानी के मानवीय संवेदना को प्रकट करती है। कहानी पूरी तरीके से एक मजबूरी में काम करने वाले व्यक्ति और एक शराबी के चरित्र चरित्र के आसपास ही पूरी तरीके से इर्द गिर्द रहती है। इस कहानी का उद्देश्य उच्च वर्ग के शोषण, उसके आडंबरपूर्ण व्यवहार और एक शराबी के, चाहे वो कितना ही बली अकर्मण्य व्यक्ति है, फिर भी उसके हृदय में संवेदना है और वह उस बालक के प्रति अपनी संवेदनशीलता को प्रकट करता है। तो कहानी में का उद्देश्य है जो जमींदार उच्च वर्ग का है उसका शोषण का उजागर करना, उनके कृत्रिम आडंबरपूर्ण प्रदर्शन पूर्ण व्यवहार की पर व्यंग्यात्मक प्रकाश डालना और, और एक शराबी व्यक्ति का चरित्र करके, करके कहानी में संवेदना को जागृत करना। इस कहानी में कथानक, चरित्र, भाषा, संवाद, देशकाल और वातावरण और उद्देश्य, इन सब दृष्टिकोण से देखें तो यह कहानी प्रसाद जी की एक पूरी सफल कहानी मानी जा सकती है। इस कहानी का एक सर्वाधिक महत्वपूर्ण जो भाग है वह है शराबी का चरित्र चित्रण, और उस शराबी के चरित्र चित्रण को हम एक अलग पूरे व्याख्यान के रूप में आयोजित करेंगे। जिस तरीके से उसने कहा था कहानी में, जैसे लहना सिंह का जो चरित्र महत्वपूर्ण था, उसी प्रकार इस कहानी में, मधुआ कहानी में शराबी का चरित्र बहुत महत्वपूर्ण है। तो जैसे कहानियाँ समाप्त होती जाएगी उस आधार पर जो जो पात्र महत्वपूर्ण होंगे उनकी अलग से हम चारित्रिक विशेषताओं को भी करेंगे।